बाटी खाने का मन है पर बाटी मेकर नहीं है, कैसे बनाएं? तो चलिए आज की आपको बताती हूँ बहुत ही आसान तरीका बाटी बनाने का। तो आपको गेहूं का आटा लेना है, उसमें आपको सूजी डाल देनी है, अजवाइन डालना है, अजवाइन का फ्लेवर बाटी में बहुत अच्छा आता है, नमक डाल देना है, गर्म किया हुआ मेल्टेड आपको घी डालना है। सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए। उसके बाद पानी के साथ आपको इसका आटा लगा लेना है। इसका आटा रोटी जितना सॉफ्ट नहीं लगता है, हल्का सा हार्ड आटा इसका लगता है और आटे को ज़्यादा स्मूथ करने की ज़रूरत यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। दस पंद्रह मिनट आटे को हमने रेस्ट दिया। उसके बाद छोटी-छोटी हम इसकी लोइयाँ बना के इसकी बाटी बना लेंगे और कुछ इस तरीके से बनानी है। इससे क्या होता है ना, बाटी के अंदर थोड़ा सा स्पेस रहता है और बाटी अच्छे से सिकती है, कच्ची नहीं रहती है। तो छोटी-छोटी साइज़ की आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे बाटियाँ बनाई है, देख सकते हो ना। अब हम इसे बना रहे हैं अप्पा मेकर में। तो कम फ्लेम कर दिया है, घी डाला है, ऊपर से हम ये बाटियाँ डाल देंगे, ऊपर से भी घी डालेंगे और कम फ्लेम पे ही इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए पहले पकने देना है। फिर हम इसे फ्लिप कर देंगे। थोड़ा सा घी यहाँ पे आप चाहे तो और डाल सकते हो, कम फ्लेम पे ही इसे हम सिकने देंगे। इस तरीके से उलटते पलटते हुए हम बाटियों को अच्छे से सेक लेंगे चारों तरफ से। जहाँ भी आपको लगे घी कम लग रहा है आप घी थोड़ा और डाल सकते हो, जहाँ से कच्ची लग रही है वहाँ से आप इसे और सेक सकते हो। बहुत ही टेस्टी बाटी बनती है और बहुत सॉफ्ट बाटी बनती है। आप एक बार ट्राई करना अप्पा मेकर में, देखिए अच्छे से सिक चुकी है ना और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनी। अब गर्मा गर्म बाटी को इस तरीके से क्रश कीजिए, घी में डालिए, घी अपने आप मेल्ट हो जाएगा क्योंकि बाटी एकदम गर्म है। और यहाँ पे ये हमारी बाटी बनके बिल्कुल तैयार है, जो मैंने छोटी छोटी साइज़ की बनाई है, जो दिखने में भी काफ़ी अच्छी लग रही है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये आज की मेरी थाली बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। लहसुन की चटनी या बाटी के साथ वाली दाल कैसे बनाते हैं अगर आपको जानना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिर्ची का भरता मैं आपके साथ शेयर करूँगी।